Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। तो यार एक बहुत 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 इंपॉर्टेंट अपडेट है कि XAT 2024 के रिजल्ट्स आ चुके हैं। सो, आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे जाके आप अपना रिजल्ट एक्सेस कर सकते हो और किस percentile पे आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है, इन सारी ही चीजों के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, वहां पे आपको कैट MBA के mocks and videos free of cost provide होते हैं। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन और हमारे फेसबुक ग्रुप का नाम है स्टडी बज। अगर फ्रेंड्स हम बात करें XAT के रिजल्ट्स की, तो आप देख सकते हो कि ट्वेंटियथ जैन को ऑफिशियली इन्होंने ट्वेंटियथ जैन 2024 को इन्होंने अपने रिजल्ट्स ऑफिशियली अनाउंस कर दिए हैं। XAT online की वेबसाइट के ऊपर आपको जाना है। जब आप इस वेबसाइट के ऊपर जाओगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि XAT 2024 का स्कोर कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हो। आपको अपना registration number, date of birth या जो भी पासवर्ड आपने चूज किया है उसके बेसिस पे आपको अपना स्कोर कार्ड चूज डाउनलोड कर लेना है। अब जब आप ये XAT का स्कोर कार्ड डाउनलोड कर लोगे तो उसके बेसिस पे आप कौन-कौन से कॉलेजेस एक्सपेक्ट करते हो, कर सकते हो, इन सब के बारे में अब हम एक-एक करके डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले XAT का जो सबसे इंपॉर्टेंट कॉलेज, अगर हम XLRI के बारे में बात करें तो XLRI में जैसे कि आपको पता है कि जो कट ऑफ होती है वो वेरियस फैक्टर्स पे, आपके जेंडर के ऊपर भी और आपके इंजीनियर नॉन इंजीनियर के ऊपर भी होती है। तो अगर कोई मेल इंजीनियर है तो अगर उसके 75, 75 और 85 ओवरऑल 95 आए हैं तो वो बीएम की कॉल एक्सपेक्ट कर सकता है। फीमेल इंजीनियर 75, 75 डीएम में 80 सेक्शनल क्वांट में अगर ओवरऑल 92 प्लस है तो उनको XLRI की कॉल आ सकती है। अगर नॉन इंजीनियर्स के बारे में हम बात करें तो 75, 75 आप देख सकते हो कि वर्बल डीएम में तो सबके लिए सेम है, क्वांट में थोड़ा सा यहां पे आप देख सकते हो कि 85 और ओवरऑल 90 अगर आ गया है तो मेल नॉन इंजीनियर को XLRI की बीएम की कॉल आ सकती है। एंड फीमेल नॉन इंजीनियर में 75, 75 और 80 अगर क्वांट के अंदर 80 percentile अचीव हुआ है और ओवरऑल 88 percentile प्लस आपका स्कोर है तो बीएम प्रोग्राम में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो XLRI की कॉल। सिमिलरली XLRI का दूसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोग्राम जो कि है एचआरएम। एचआरएम की कट ऑफ बस थोड़ी सी कम होती है, बहुत ज्यादा फर्क नहीं होता। आप देख सकते हो कि वर्बल में इस बार थोड़ी कट ऑफ आया, क्योंकि वर्बल इस बार बच्चे कह रहे थे कि सर थोड़ा इजी आया था, तो वर्बल में 90, डीएम में 75, क्वांट में 75, ओवरऑल 93 अगर मेल इंजीनियर्स की है तो XLRI HRM की कॉल आ सकती है। फीमेल इंजीनियर्स की 90, 75, 7 और 65 और ओवरऑल 91 अचीव अगर हो गया प्लस तो आपको फीमेल इंजीनियर्स को एचआरएम प्रोग्राम की कॉल आ सकती है। मेल नॉन इंजीनियर्स को वर्बल में 90, डीएम में 75 और क्वांट में 70, ओवरऑल 90 अगर आए हैं तो उनको एचआरएम की कॉल आ सकती है। और फीमेल नॉन इंजीनियर्स को 90 वर्बल में, 75 डीएम में एंड 60 क्वांट्स में मिनिमम आए और ओवरऑल 88 percentile से ज्यादा आई है तो फीमेल नॉन इंजीनियर्स को एचआरएम की कॉल आ सकती है।
इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम बाकी कॉलेजेस के बारे में बात करें और उनकी कट ऑफ क्या रहती है उनके बारे में भी एक एक करके हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम XLRI और XLRI दिल्ली, जमशेदपुर और दिल्ली के बारे में बात कर ही चुके हैं, क्योंकि दोनों की जो कट ऑफ है वो कंबाइन आती है, तो इनके बारे में हम डिटेल डिस्कशन कर चुके हैं। उसके बाद अगर फ्रेंड्स हम बात करें XIMB की, XIMB के बारे में अगर हम बात करें तो ये भुवनेश्वर के अंदर सिचुएटेड है। यहाँ पे भी आपको बीएम का प्रोग्राम देखने के लिए मिलता है और एचआरएम का भी देखने के लिए मिलता है। अगर हम इसकी एवरेज सैलरी बीएम के बारे में बात करें तो it is around 20 lakhs, और अगर इसकी हम कट ऑफ के बारे में बात करें तो अराउंड 90 percentile अगर आपकी XAT के अंदर आई है तो आपको XIMB Bhubaneswar मिल सकता है। नेक्स्ट अगर फ्रेंड्स हम आईएमटी गाजियाबाद के बारे में बात करें तो आईएमटी गाजियाबाद बहुत ही फेमस माना जाता है अपने मार्केटिंग प्रोग्राम के लिए। तो अगर आपकी प्रोफाइल बहुत कुछ खास नहीं है तो आपको 90 प्लस अगर आपके आए हैं तो आपको आईएमटी गाजियाबाद की कॉल आ सकती है। इन केस अगर आपकी प्रोफाइल स्ट्रांग है तो 85 प्लस पे भी आपको आईएमटी गाजियाबाद की कॉल आ सकती है। 17.3 का ये एवरेज सैलरी प्रोवाइड करवा पा रहे हैं। और अभी आपके पास लास्ट अपॉर्चुनिटी भी है इस कॉलेज में अप्लाई करने के लिए, क्योंकि 23 जनवरी 2024 इस कॉलेज की लास्ट डेट है इसके अंदर, तो प्लीज इससे पहले पहले आप इसमें अप्लाई कर देना। नेक्स्ट तापमी मणिपाल के बारे में बात करें तो 15.3 का एवरेज पैकेज ये प्रोवाइड करवा पा रहा है। इसकी जो XAT कट ऑफ रहती है वो अराउंड 80 टू 85 percentile के आसपास रहती है। Next Goa institute of management के बारे में बात करें जो कि गोवा के अंदर सिचुएटेड है, तो गोवा इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट के अंदर जो एवरेज सैलरी आप देख सकते हो कि ऑलमोस्ट 15 लाख रुपीस है। और इसके अंदर आप अप्लाई करना चाहते हो और आपके अगर 80 से 85 percentile, 80 percentile अगर मिनिमम है, 80 से 85 के बीच में है, तो आप गोवा इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट के अंदर अप्लाई कर सकते हो। Next Great Lakes, Great Lakes के दो कैंपस है, फ्लैगशिप कैंपस इनका चेन्नई का कैंपस है, एक इनका गुरुग्राम का भी कैंपस है। तो ग्रेट लेक्स अगर आप चेन्नई में अप्लाई करना चाहते हो तो आप XAT के थ्रू अगर इसमें अप्लाई करना चाहते हो तो XAT में इसकी कट ऑफ रहती है अप्रोक्सीमेटली 80 percentile के आसपास, 80 से 85 percentile के आसपास रहती है एंड 14.5 लाख रुपीस का ये एवरेज सैलरी प्रोवाइड करवा पा रहे हैं। Next IMI Delhi, IMI Delhi बहुत अच्छा माना जाता है फाइनेंस के लिए, तो आईएमआई दिल्ली की जो approximate cut off with profile रहती है वो 85 से 88 percentile रहती है, और अगर प्रोफाइल अच्छी नहीं है तो हो सकता है आपको 90 प्लस भी चाहिए हो, और जो एवरेज सैलरी ये प्रोवाइड करवा पा रहा है वो 17 लाख रुपए के आसपास करवा पा रहा है। नेक्स्ट फ्रेंड्स अगर हम सॉइल गुड़गांव के बारे में बात करें तो सॉइल गुड़गांव में तीन प्रोग्राम्स है, पीजीडीएम, उसके बाद इनका वन ईयर पीजीपीएम प्रोग्राम है और वन ईयर पीजीपीएम एचआर प्रोग्राम भी है। काफी अच्छी प्लेसमेंट्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रही है, 10.5 से लेके ऑलमोस्ट 11 प्लस तक की प्लेसमेंट्स आपको एवरेज देखने के लिए मिल रही है। उसके बाद अगर हम बात करें कि अगर आप इस कॉलेज में अप्लाई करना चाहते हो तो आपको कितनी कट ऑफ चाहिए, तो अराउंड आपकी अगर 70 percentile XAT के अंदर आई है तो आप सॉइल गुड़गांव में अप्लाई कर सकते हो। एंड ट्वेंटियथ जैन इस कॉलेज की लास्ट डेट है, तो आपको प्लीज आज ही इस कॉलेज में अप्लाई करना होगा।
नेक्स्ट इरमा आनंद के बारे में बात करें तो अराउंड 80 percentile अगर आपकी आई है तो जैट के अंदर तो आप इरमा में अप्लाई कर सकते हो और 15.5 आपको यहाँ पे एवरेज सैलरी देखने के लिए मिलेगी। नेक्स्ट माइका अहमदाबाद के अंदर कोई स्पेसिफिक जैट की कट ऑफ नहीं होती क्योंकि इसके बाद आपको माइकैट का भी पेपर देना होता है। लेकिन अगर आपकी 80, 85, 80, 85 के आसपास आई है तो आपके लिए एक एज हो सकता है, लेकिन हाँ कोई ऑफिशियल कट ऑफ इस कॉलेज की नहीं होती। एंड अराउंड 20 लाख रुपीस तक की ये प्लेसमेंट प्रोवाइड करवा पा रहा है और एडवर्टाइजमेंट के लिए बहुत अच्छा ये कॉलेज माना जाता है। नेक्स्ट केजे सोमाया मुंबई का एक काफी अच्छा कॉलेज है। यहाँ पे भी अगर आपकी 80 percentile आई है तो आप केजे सोमाया के अंदर अप्लाई कर सकते हो और केजे सोमाया के अंदर 12.2 का एवरेज पैकेज आपको देखने के लिए मिलेगा। नेक्स्ट है फोर स्कूल ऑफ मैनेजमेंट जो दिल्ली के अंदर सिचुएटेड है। तो फोर स्कूल में अराउंड अगर 80 से 85 के बीच में आपकी कट ऑफ रहती है जैट के थ्रू एंड 14.5 का ये एवरेज सैलरी प्रोवाइड करवा पा रहे हैं। नेक्स्ट अगर वेलिंगकर के बारे में हम बात करें तो वेलिंगकर मुंबई के अंदर जो एवरेज जो कट ऑफ रहती है वो अराउंड 80 percentile के आसपास रहती है। और अगर हम बेंगलुरु कैंपस के बारे में बात करें तो अराउंड 75 percentile के आसपास रहती है। 12 लाख रुपीस तक का ये एवरेज सैलरी आपको प्रोवाइड करवा पा रहा है Mumbai campus. And XAT results आने के बाद वेलिंगकर मुंबई ने वेलिंगकर ने अपने दोबारा फॉर्म्स ओपन कर दिया एंड ट्वेंटी सेकेंड जनवरी तक आप वेलिंगकर के अंदर दोबारा अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट लीबा चेन्नई, बिमटेक, ग्रेटर नोएडा और जाइन, इन तीनों की कट ऑफ जो रहती है वो अप्रोक्सीमेटली आप मान सकते हो 70 से 75 percentile के आसपास रहती है और इनकी average salary around 10 lakh rupees के आसपास तक है, आप देख सकते हो। नेक्स्ट है एलबीएसआईएम। एलबीएसआईएम की जो एवरेज कैट कट ऑफ रहती है वो अराउंड 75 से 80 percentile के बीच में रहती है और आप देख सकते हो कि एवरेज पैकेज 12.4 का ये प्रोवाइड करवा पाता है। इसके अलावा दो कॉलेजेस और है जिसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हो। पहला है एफआईआईबी। एफआईआईबी दिल्ली के अंदर सिचुएटेड है। एफआईआईबी के अंदर अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो आपकी अराउंड अगर 60 percentile आई है तो 60 percentile प्लस पे आप एफआईआईबी के अंदर अप्लाई कर सकते हो। इसकी जो एवरेज सैलरी है ये 8.5 लाख रुपीस तक की प्रोवाइड करवा पा रहा है। एंड नेक्स्ट है आईएसबीआर। आईएसबीआर बैंगलोर के बारे में अगर हम बात करें तो अगर आपकी 75 percentile प्लस है तो आप आईएसबीआर बैंगलोर के अंदर अप्लाई कर सकते हो और यहां पे जो एवरेज सैलरी है वो 8 lakh rupees per annum plus आपको देखने के लिए मिलेगी। तो फ्रेंड्स ये थे सारे कॉलेजेस जिनको आप जैट के थ्रू टारगेट कर सकते हो। अगर आप इनकी कॉलेजेस की लास्ट डेट की वीडियो देखना चाहते हो तो हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर सारे कॉलेजेस की लास्ट डेट की वीडियोस भी अटैच करी हुई हैं, उन पे जाके आप विजिट कर सकते हो। इन कॉलेजेस के अंदर इनकी लास्ट डेट से पहले अप्लाई कर सकते हो। आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर डेफिनेटली बताना कि आपने क्या स्कोर अचीव किया और कौन-कौन से कॉलेजेस से आप कॉल एक्सपेक्ट कर रहे हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे कॉमेंट सेक्शन के अंदर मेंशन कर सकते हो, आप हमें व्हाट्सएप ईमेल कर सकते हो। प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना। और अगर आपको हमारे लाइव बैच, क्रैश कोर्स या किसी पेन ड्राइव कोर्स में एनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएंगी। So thanks a lot, all the best, God bless you.